ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। भगवान शिव को जाग्रत महादेव क्यों कहा जाता है? एक सच्चे शिव भक्त की सत्य कथा। यह वाकया kedarnath धाम में हुआ था। बहुत समय पहले की बात है, जब हमारे देश में बस और ट्रेन की अच्छी सुविधा उपलब्ध नहीं थी। अगर किसी को सफ़र करना होता था तो धनवान लोग बैलगाड़ी व घोड़े का सहारा लेकर जाते थे, लेकिन गरीब लोगों के लिए पैदल यात्रा करना ही एकमात्र उपाय था। उसी समय एक निर्धन शिव भक्त ने भगवान kedarnath ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने का प्रण किया और पैदल यात्रा आरंभ कर दी। रास्ते में लोगों से पूछ पूछ कर वह kedarnath धाम की ओर बढ़ने लगा। मन में शिव दर्शन की इच्छा लिए वह हमेशा भगवान शिव का ही स्मरण करता रहा। उसके घर से kedarnath धाम काफी दूर था। सफर करते करते दो महीने बीत गए। जब वह kedarnath पहुंचा तब उस समय वहां पर बर्फ पड़ रही थी और ऐसा लग रहा था कि मंदिर बंद है और वहां कोई भी नहीं था। kedarnath धाम के घट पट छः महीने के लिए खुलते हैं और छः महीने के लिए बंद हो जाते हैं। जब kedarnath धाम में बर्फ पड़ने लगती है तो मंदिर के पट बंद कर दिए जाते हैं। वह निर्धन शिव भक्त जब kedarnath धाम पहुंचा तो वहां बर्फ पड़ने लगी थी और ठंड के मौसम की बस शुरुआत ही हुई थी। उसने देखा कि मंदिर के पुजारी जी मंदिर के पट बंद करके अपने घर जा रहे थे। उसने तुरंत उस पुजारी जी से आग्रह किया कि उसे एक बार kedarnath महादेव के दर्शन करने दिया जाए। पुजारी जी ने उससे कहा कि बेटा, अब मंदिर के पट तो छह महीने के बाद ही खुलेंगे, तुम छह महीने के बाद आना। ऐसा सुनकर उस शिव भक्त की आंखों में आंसू आ गए और मन ही मन वह बहुत दुखी हुआ। उसने फिर से आग्रह किया और पुजारी जी के पैर पकड़ लिए और गिड़गिड़ाते हुए बोला, मैं बहुत दूर से आया हूँ, दो महीने पैदल चलकर और जगह जगह रुककर मुझे mahadev के दर्शन करने दो। पुजारी जी ने उसकी एक न सुनी और उससे कहा, अगर दर्शन करना है तो छह महीने के बाद ही आना पड़ेगा। छह महीने रुक जाओ, लेकिन इस ठंड और बर्फ में तुम यहाँ एक रात भी नहीं रुक पाओगे, वापस लौट जाओ, हम पट नहीं खोल सकते। दोस्तों, अगर कोई धनवान और रसूखदार व्यक्ति होता तो शायद पट खुल भी सकते थे, लेकिन उस निर्धन के लिए कौन पट खोलता। पुजारी जी के जाने के बाद निर्धन शिव भक्त निराश होकर मंदिर के बाहर बैठा रो रहा था और एकाएक उसने यह मन बना लिया कि बिना दर्शन करे मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। उस पर mahadev उसका mahadev पर पूरा विश्वास था और यकीन भी था कि mahadev कोई ना कोई लीला अवश्य दिखाएंगे। ऐसा सोचकर उसने वहीं शिव के मंदिर के बाहर रुकने का प्रण कर लिया।
mahadev के भक्त भी बड़े विचित्र होते हैं। यह mahadev के दर्शन किए बिना मानते ही नहीं। kedarnath की बर्फीली ठंड में वह शिव भक्त मंदिर के बाहर बैठा भगवान शिव का स्मरण कर रहा था। रात होते ही ठंड और बढ़ गई और अब उस जगह पर किसी भी मनुष्य के लिए एक पल ठहरना भी मुश्किल था, लेकिन वह वहीं बैठा रहा। उसी दौरान उसने रात के अंधेरे में एक अघोरी बाबा को अपनी ओर आते देखा। वह अघोरी बाबा उसके पास आए। उन्होंने उससे पूछा कि तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? फिर उस शिव भक्त ने अघोरी बाबा को समस्त हाल कह सुनाया। अघोरी बाबा ने कहा कि तुम निराश मत हो, मंदिर के द्वार खुलेंगे और तुम भगवान शिव के दर्शन भी अवश्य करोगे। फिर उस अघोरी बाबा ने निर्धन शिव भक्त से कहा कि तुम थक गए होंगे, एक काम करो, मेरे पास घोड़ा थोड़ा खाना है, उसे खाकर आराम कर लो, मैं आग जला देता हूँ। शिव भक्त सचमुच बहुत थक चुका था। उसने खाना खाया और आग की गर्माहट के सामने उसको नींद आ गई। दूसरी सुबह जब उसकी आंख खुली तो वह अघोरी बाबा वहां पर नहीं थे और अब बर्फ भी साफ हो चुकी थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे सर्दियों का मौसम है ही नहीं। उसका आश्चर्य हुआ कि kedarnath में तो लगातार छह महीने तक बर्फ पड़ती है, लेकिन अचानक यह क्या हो गया। कुछ ही देर बाद उसने देखा कि मंदिर के पुजारी जी अपने साथियों के साथ मंदिर की ओर चले आ रहे हैं। जब पुजारी जी मंदिर के पास पहुंचे तो शिव भक्त ने बड़ी जिज्ञासा से पूछा कि क्या मंदिर के पट आज ही खुल जाएंगे? तो पुजारी जी ने कहा कि हाँ, आज छह महीनों की सर्दियों के बाद मंदिर के पट खुलेंगे। पुजारी जी पहले उस भक्त को पहचान नहीं पाए। ऐसा सुनकर उस शिव भक्त ने कहा, छह महीने बाद? लेकिन आप तो कल ही मंदिर के पट बंद करके गए थे। ऐसा सुनकर पुजारी जी ने अपने दिमाग पर जोर डाला और कहा कि तुम तो वही हो ना जो छह महीने पहले भगवान kedarnath के दर्शन करने के लिए आए थे, लेकिन मंदिर के पट बंद होने के कारण दर्शन नहीं कर पाए थे। तब उस भक्त ने कहा, पुजारी जी, मैं तो कल ही आया था और रात में यहीं सोया था और आज वापस आप आज वापस आ गए, छह महीने कहाँ से हो गए? तब पुजारी जी को संदेह हुआ। उन्होंने उससे पूछा कि बेटा, रात में तुम्हारे साथ क्या हुआ था? तब उस मासूम शिव भक्त ने पुजारी जी को सारी बात बताई कि रात में मेरे पास एक बाबा आए, उन्होंने मुझे खाना दिया, आग जलाई और मुझे आराम करने को कहा। पुजारी ने पूछा, बेटा, वह बाबा कैसे दिखते थे? शिव भक्त ने कहा कि एकदम अघोरियों की तरह लंबे लंबे बाल, हाथ में त्रिशूल और माथे पर त्रिपुंड था। बस इतना सुनकर पुजारी जी और उनके साथी उस भक्त के चरणों में गिर गए और कहा कि तुम धन्य हो, तुम्हारे पास स्वयं mahadev आए थे। उन्होंने अपनी योग माया से तुम्हारे छह महीने को एक रात में परिवर्तित कर कालखंड को छोटा कर दिया। यह सब तुम्हारी सच्ची भक्ति और श्रद्धा के कारण हुआ है। इतने वर्षों में हमसे कोई भी भगवान शिव के दर्शन नहीं कर पाया, लेकिन तुम्हें भगवान शिव के दर्शन हो पाए। साक्षात दर्शन किए तुमने, तुम्हारी रक्षा भी की भगवान शिव ने। दोस्तों, यही कारण है कि kedarnath को जाग्रत महादेव कहा जाता है। जो भी शिव भक्त बहुत ही जल्दी दर्शन पाना चाहते हैं तो भगवान शिव उनको दर्शन देते हैं और उनकी रक्षा भी करते हैं। दोस्तों, मेरी हर सच्चे शिव भक्त से ये प्रार्थना है कि मेरी इस वीडियो को जरूर देखें और शिव भक्त तक भगवान शिव की महिमा को पहुंचाएं।